लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें यह देने में लेटेस्ट अल्ट्रा चनल्स को अपडे में कर दो, कर दो, कर दो. कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. झाल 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 मुझे पुलीस के नोकरी भाग पसंद है लेकिन मेरी वज़े से एक जान खत्र में है खोश में आना है लेकिन नहीं हो रहा है मेरे शरीव में तो बुलेट लगी है और ऐसा लग रहा है कि मेरे अंतड़ियो को पार कर चुकी है पैर में बुलेट लगी है बहुत दर्द हो रहा है मेरा नाम है अम्बू सिल्वन अम्बू सिल्वन IPS मेरे नाम के आगे जो तीन अक्षर आते हैं वही मेरी जिंदगी है और मेरी जिंदगी मेरी तपस्या है 24 साल की तपस्या है मैं उस उमर में IPS के लिए सिलेक्ट हुआ तब तक मेरी जिंदगी बिना किसी लक्षगी चल गए थी उसके बाद सब कुछ बदल गया जिंदगी में ऐसी कई चीज़े होती हैं जिनने भुलाया नहीं जा सकता बहुत सारी खुशिया, कुछ जख्म, कुछ निराशा 27 साल की उमर में, बता और ACP कोयम तुरके नार्कोटेक्स डिपार्टमेंट में जोइन हुआ था दो साल के बाद, क्राइम ब्रांच, मदरास सेटी अंबू सेलवन IPS, असिस्टंट कमिशनर अफ पुलिस इनके बारे में आप लोगों ने जरूर सुना होगा यह क्राइम ब्रांच में ट्रांस्फर हो कराए हैं यह उप्रेशन पूरा होने तक आपके साथ रहेंगे and of course, Mr. वासुदेवन नायर क्राइम ब्रांच, मुंबई पुलिस, रिटाइड, एनकाउंटर स्पेशलिस्ट इन्होंने अकेले 27 एनकाउंटर किया है और एक साल में इन्होंने 24 गैंग्स्टर का खात्मा किया है He is one of the best बासुदेवन और यह एक अच्छे दोस्त भी है आपके एडवाइजर के लिए हमने इनसे दर्खास्त किया है इस टीम को असेंबल करने वाला मैं हूँ इस गाइज और हैंड पिक बाई मी में साथ में काम के अरूल और इला मारण तूती कूडम में वहाँ के लौ एन ओर्डर में काम करते थे कमांडो ट्रेनिंग में ये चारो एक साथ थे इस डॉसियर्ज में तमिल नाड़ो के में चार गैंग्स्टर यूनिट के बारे में अगर हम से तू मना लिगजा पेट्रो पमशेखर आशे इन लोगों के बारे में हर दिन इंफॉर्मिशन मिलती रहती है सर आशे तीन दिन के अंदर सिटी में पिक अप के लिए आने वाला है इसी इंफॉर्मिशन मिली है आपके इंस्ट्रक्शन का वेट कर रहे हैं सर शिकार के लिए हम तयार है 28 इंकाउंटर्स मुंबई सीटी के अंदर उसमें 27 सक्सेस्फुल वन फेलियॉर लोग मेरे एक फेलियॉर ऑपरेशन के बारे में बात करते थे उसके एगले है पल तुमारे जिद्गी में इफेक्ट होने के पूरे चांसेस है उनके साथ ही खामोश नहीं रहेंगे तुम लोगोंने मारने के रादे से गय हो ये सोच कर वो तुमसे बदला लेने के लिए तरपेंगे और उनका लक्ष तुमारी दर्दनाक जिन्दगी होगी हम चार लोग हमें पता नहीं दर क्या होता है डिपार्टमेंट में सभी कहते हैं कि हमारे अंदर गरम खून है We were the untouchables तेरे पास ही आ रहा हूँ पैसे तयार रखना है आगर तुने पुलीस को बढ़े दो दो पैटलपम शेकर अंदर चार से पांच लोग हो सकते हैं तो आप लोगों को साथ लेकियाना चाहिए था हम लोग सूपर में ने जो बाते कर रहे हैं श्री अख श्री अर्योप करो के तुभी बहुत सर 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 गजा भाई से तुभाई पुलीस बाते हैं जो करो Called बाते हैं करो भाते मता, आप सकते हैं झाल ये ठाल को प्रेश कों प्रेश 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 की प्रेश की। पुलिस, तेरे नाम क्या रहे? यह तेरे बारे मेरे फंट्रो ने बताया, तू यहां से जिन्दा बच के नहीं जाएगा, आजा इनको अरेस्ट करने क्या? अरेस्ट क्यों करना है? अब ही हमने अरेस्ट कर लिया ना, तो देवी से बयान लेकि इसे सजा दिला सकते हैं। देवी जब बेट से उठे की ताब, वह बोलने की स्थिते में होगी ताब, देवी अगर गवाही लिख पाएगी ताब, यह सब होगा क्या उससे? कोई ज़रत नहीं है। अरे का, अरे किसने मारा? अरे क्या हो या? अरे किसने मारती? यह भगोट अगा? मर गया गया? अगर अरेस्ट करते तो बेवजा गवर्मेंट का खर्चा एक गाड़ी रखनी पड़ती उसमें डीजल का खर्चा अपने चार लोगों को उनिफॉर्म में इसके बंदो बसमें लगाना पड़ता को जज अभी एक बुलेट के खर्च में काम नी पड़ गया वो भी मेरा होगी इसको मार जो दिया जा रहा है तीन दिन पहले इलामारण के घर के पास तीन संदिक दिवक्ती खड़े थे पूछताच करने पर पता चला कि उनमें से एक गजा का भाई है और 18 तारीक की जो इंटेलिजेंस रिपोट आई है वो आपके टेबल पर रखी है पिछले 14 त पेटे में मिटिंग कर चुके हैं कि अगले पोंगल पर वो हम चारों को खत्म कर देंगे और अपनी पत्नियों के सामने शपत ली है आश्य, गजा, पेटल पंशेखर इनसे हमारी कोई पस्नल दुश्मनी है क्या लेकिन यह हम लोगों को पस्नली मुफ्त में मिला हुआ हु तो समझे आप, यूर रेकमेडेशन इस रड़ी, माम, आप मानावथिकार की बात कर रही हैं और मानावथिकारों के उलंखन की भी बात कर रही है, मानावथिकार इंसानों के लिए है, मेरे खहल से यह तीनों इनसान नहीं है, अगर आप हमें सजा देना चाहती हैं, तो पूरा किया? नहीं स्वाती, अभी पूरा नहीं हुआ है, सेतु, सेतु अभी भी जिन्दा है, बाकी के बज़ जाते तो चलता, लेकिन इसको मारना बहुत ज़रूरी था, उसके बाद मुझे ट्रांसफर मिलता तो मुझे कोई जिन्ता नहीं होती, यह ट्रांसफर टेम्प लेकिन मैं सेतु को भोलने ही पा रहा हूँ, मैंने दिल में ठाम लिया था, कि एक दिन में उसे जरूर उठाऊँगा, हम चारों को अलग-अलग डिपार्ट्मेंट में डाल दिया गया, मुझे क्राइम ब्रांस से कंट्रोल रूम में, कंट्रोल रूम का बहुती आसान काम ह चुहों का शिकार करना, पुलिस की नौपी ऐसी होती है, कोई भी पुस्टिंग आखिर तक नहीं रहती, जहां भी रहूँ, मुझे जो काम दिया गया है, वो पूरी मंदारी से करता हूँ मदरास सिटी, जहां कहीं भी देखो, बस चोर, उचक्के, बदमाश, गुड़ागर्दी, स्टॉप कुछ देखा करो भाई, हाँ, ठीक है, ए, क्या कर रहे हो तुम लोग, हम लोग ऐसे ही बैठे हैं साब, कोई घर नहीं है के तुम लोगों का, है न सर, हम लोग तो ऐसे ही बैठे के बाते कर रहे हैं, कोई ऐसे बैठे के बात नहीं कर सकता क्या, बात करना भी गुना है क्या बैठ सकते हो कई भी बैठ सकते हो अगर तुम्हारी वज़े से किसी को परिशानी नहीं हो तो चलो पहर के खड़ा है एक सा ब्लेड वायर है यहां जाना आज चाव्याही चाहिए जाने के लिए वह रहा हूं ना शाय से लो हमसे पूछ़ रहें हैं हैं क्या हो गया इस बोलते ही विरप्पन को पकड़ने हम लोग विरप्पन को अब तक नहीं पगड़ पाए है हौकात नहीं है बोला ये जूट है मैं एक अकेला इंसान हूँ इस दुन्या में मेरा कोई रिश्टेदार नहीं है और यहीं मेरी शक्ती है बेबी बच्चे वाले बहुत आफिसर्स है जिनके पास वो आज़ादी और हिमत नहीं थी वो सब मेरे पास बहुत ज़्यादा थी डर किसे कहते हैं ये मुझे पता ही नहीं है मैं कहीं भी एक किसी के भी खिलाफ खड़ा होकर उसे टक करते सकता हूँ और मुझे उसके अंजान की परवा भी नहीं है और मुझे यह बहुत पसं था और एक दिन माया मेरे संदिग में आपे मेरे खुब बसूत माया जिनिगी में ना कुछ लग्यों से मिला हूँ लेकिन आज तक किसे ने मेरे दिल को डिस्टब ने किया वो भी पहली नजर में है एई यूटन लेना सेव अरे यूटन लेना याद उस दिन तुझे हाथ दिखाया था तो तुने मेरे हाथ तो धुका था ना फाथ तेरा दुपट्टा मेरे हाथ था तो धाराए तो अगर तेरी मा पुछे कि तो क्या जाब देगा इदरा नहीं बहुत बड़ा मज्नूबंद आए क्या ज़र ज़र उसे दिन ने उसे पहली बार देखा एए जाओ रहे जाओ यह ऐसे उसकी आखों में उस बगजो गुस्सा ओर्डर था होना भून नहीं पाया पहली बार कॉलिज खत्म करने के बाद किसी लड़की को देखते रहने का मन कर रहा था मुझे मेरे किसमत पर भरोसा नहीं है लेकिन हर बार वो आप अंदर आएंगी अजिए मेरे कर दो कर दो किसी नहीं है अजिए मेरे का कि आपकी पायल लगता है लिफ्ट में किर गएती है किया अपकी नहीं है ये मेरी नहीं है आपको भी पता है इसक्यूज मी ये मेरा है लिफ्ट में गर गया था ओ ये लीजे थैंक यू कातुमों तुमें स्पॉट पर आगया बुल दो कोई भी महां पर खड़े मत रहो अब एक किलो शक्कर एक टैकट मैदा और ब्रू कॉफी अभी देता हूं है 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 जल्दी दीजे ना प्लीज कि अब इसक्यूज में आप इसी अरिया में रहती है घर कहां है आपका मैं आपको पहचानती हूं क्या आपको जवाब देना मैं जरूरी नहीं समझती वो मुझे पसंद नहीं करती थी और ये बात मुझे बहुत पसंद थी ये लिजे सौरत है बागी के पसे बाद में लेनेंगे ठेक है लड़कियों के मामले में मैं बहुत बड़ा एक्सपर्ट तो नहीं हूं लेकिन मुझे लगा कि अगर लड़की हो तो इसी हो में चलिए सर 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 मुझे आदे गंटा दीजिए मैं लाकर दिखाता हूं दूस अफ़ता के बाद मैं फिर उससे मिला सर क्या प्रॉब्लम है इधर सर पेपर्स नहीं है लाइसेंस नहीं है और पूछ रहा हूं तो गोल मुल जवाब दे रहा है सर क्या नाम है तुमारा राजा है सर सर में आपको जानता हूं असिस्टिंट कमिश्णर अन्बू सेलवन सर ट्रेस पलम एरिया में हम दोनों ने एक लैंड प्रॉब्लम सॉल्प किया था आपको याद है सर आपका नाम क्या है माया घर का है नमबर थ्री पुसा ने पाया नगर अडियार उस दिन पूछा था तो बताया है नहीं कहां से आ रहे हो नाइट शो दिखकर आ रहे हैं टिकेट है गया सर ग्रिम्ज रोड फूट शॉप पर्टिकेट के बदले फ्री जूस मिल रहा है टिकेट के पिछे लिखा था सर इसालिए हमने यूस कर लिए कौने भहने गया नहीं सर फ्रेंडस फ्रेंड मतलब फ्रेंडस तो यह बतलब फ्रेंज्ट यह रोल्ग भी उसके रोल्ग उसके रोल्ग उसके भीना चलोगे क्या तुम्हड शॉट्कर यूस तो कर्यों लेकिन वह बिल्कुल सही नहीं इस ताइप अफ दॉट्टकी अर्ग्ड़का शुड़न्ट यूबे कर्याओन यूर पेपर्स यस सर्थ सॉरी सर्थ ओके कर्याओन चाभी उनको देदो ओके सर्थ ए चाभी देदो जी सर्थ कमेचन साब का साइन ले लिया है आप उनका इंतजार मताँजिए वहाँ पर चीफ वेट करें ओड में इस फाइल को लेजा कर सब्मेट कर दीजिए मैं शाम को आपसे मिल के बाद करें हलो सर् और अच्छानक एक महने बाद मैंने फिर से उसे देखा हलो मेरा नम माया है याद है क्या काम है मुझे सौरी कहना था मैं आपसे गलत तरी किसे पेश आई अच्छले आप इतने बड़े ऑफिसर मुझे पता नहीं था उस दिन आपकी नजरों से ही मैं समझ गया था बात करने के लिए पायल का नाटक सेट करके आपके पीछे घुम रहा हूँ ऐसा आपने सोच लिया था क्या पुलिस ऑफिसर पायल लेकर किसी के पीछे ने खुमेगा आपने रिलाइस कर लिया है ना पुलिस के लिए एक अलगी सम्मान होता है ना अच्छी बात है बुलिए क्या सॉरी बोलना था ना आपको अहां आम सारी सार्व आम रिली सारी किसी अजने पिसे बात नहीं करना अच्छी बात है लेकिन किसी को गलव महीं समझना चाहिए क्या कर रहे हैं आप यहां पर स्पोर्ट्स डे स्टूदेंट टीचर संट स्टीफन स्कूल में टीचर माया कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाती हो मैट्स, कंप्यूटर साइन्स, 10th and 12th Standard 12th Standard Maths महवाती मुश्कील है क्या पढ़ाईगी आपने M.A.C. Maths, I.I.T. Chennai हम इसे आप यहां पढ़ा रही हो क्या मुझे पढ़ाना पसंद है इसे लिए सर आपका एक आर्टिकल पढ़ा था पिछले हफते के एक्सप्रेस में वेरी इंप्रेसिट सर थैंक्स आंक्स I am sorry I am really sorry Don't worry about it, okay Bye Bye Hello How are you, sir? Who are you talking about? Sir, Maya is talking about it Do you remember? St. Stephen School? Maya 12th Standard Maths Yes, I remember Tell me, what's the matter? If you were talking about this number, do you have to talk about this number? Yeah, no problem Sir, I am also talking about the school There are some problems here I need help Do you want to come here, please? Hello Sorry, sir You forced me to come here No, I don't know What's the matter? Thanks for coming Oh, this is my student Roshni Hello, Roshni Hello, sir Okay, let's go to the car I'll sit in the car Okay, let's go to the car Okay, let's go to the car Sir Okay, let's go to the car Hey, how should I go to the car? Put me a little Put me ajut Also, what are you thinking? Put me somewhere In case of Mint Put me a bit Get me here Then I know Then I know Referral Put me Put me Murder Take Oh, shit कल herd प्रप सब्सक्राइब्लर गाण सवामी सवामी है चल जा बढमाश लोग घर जा रोशनी आज के बाद तुम इन लोगे से कोई प्रॉब्लम नहीं होगे तुम एकदम तेज गदमों से बेखौफ जा सकती है अपनी नजरें हमेशा उपर उठा कर चलना ओके थांक्यू सर मैं यहीं उतर जाती हूं अगर वो सच में ऐसे होता तो क्या होता पूरा चेहरा जल जाता मैं तो सोचकर काम गई थी थैंक गॉड थैंक यूड उसके बाद बार बार वो चेहरा वो आखें मेरे सामने रहती थी सात रंगों की तरहां यह सब और क्यों था मुझे नहीं पता वो मुझे पसंद्थी या नहीं यह मैं भी बोलने ही पा रहा हूं सारे पंद्थ सौफ्ट हो रहें तफनेस का गई क्या हो गया तुझे एजा है क्या है ठीक है अब लेले आजे आजे चाल कम आण कम आण हम आण नहीं पीड करता हैज आएजर नहीं तरह नहीं है तो अब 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 रहें साथ लोगें नहीं यहां ज़िए आप को देखा यह क्या आप की बीना पसंद्थ करेंगे त्वेसर वुड याइक टो जॉइन उस और सॉरी मैं यहां जुटी पर हूं सियम यहां से जाने बाने मुझे यह पर रहना होगा थैंक्स यू करी ओन ठीक है सियम के जाने के बाद आजाए हम वेट करेंगे आएंगे ना किना टाम लगेगा पता नहीं मेरे लिए बेट मत कीजिये जाए ओके ओके बाए बाए अपना काम करो कात्मृतु कर दो है अब जो पर देज देज चला जो आज चुछ गए थे वह उस दिन उसके नाथे पर किर गये कई बार कई खतरनाग एक्सेड़ेंट देखें लेकिन कभी किसी हटसे में मुझे इतना दुख नहीं पहुंचाया लेकिन उसके साथ जो एक्सेड़ेंट हुआ वो देखने के बाद तो मेरी चाहन ही निकल गए थी सच में 24 घंटे निकल जाने दी वैसे ये ठीक हो जाएंगे होगे डॉक्टर एलो हलो साथ कैसे आप आप कैसी हो बहुत दर्द हो रहा है ठीक हो जाएगा अब डॉक्टर कौनी के लिए कह देता हूँ इसी पिसा सी एम की जाते वक्त आप वहाँ पर नहीं थे आप कार में मुझे होस्पिटल लेकर गए जब मैंने आपको काफी के लिए बुला तब आपको मेरे साथ आना चाहिए था अरे आप तो सीरियस हो गए मैं मजाग कर रही हूँ आपको देखते हुए जा रही थी सामनी से क्या अराधा दिखाई नहीं दिया पहली भार हमारे शहर में पानी के टैंकर को कोई दोश नहीं देगा हलो, इसका नाम आरती है, यह माया की सिस्टर है क्या हुआ, कैसी है वो अ, शीज ओके नौ, मांट रोड पर एक टैंकर से अक्सिडेंट हो गया माथे पर हाथ पर पैर पर चोट लगी है क्या बाद है, सुनने में आये पूरा दिन हॉस्पिटल में रहते हो सिर्फ दो बार जाकर मिला, बस इतना ही लेकिन हर काम के बीच में उसका ख्याल रहता है स्वती अब बोली तुमने असली बात, so this is it फाइनली और फॉल इन लाव ऐसा कुछ नहीं है, और मुझे इसकी जरूद भी नहीं है उसका एक्सिडेंट मेरी वज़े से हुआ है, इसलिए दिल में थोड़ी सी खटकती, बस इतना ही उस दिन तुमने कहा था न, कि नाइस गय को नाइस गल मिलती है वो अच्छी लड़की है, लेकिन मैं उसके लिए अच्छा लड़का नहीं हूँ मैंने उसे उस दिन रुलाया था, वो मुझे अच्छा नहीं लगा, आज के बाद मैं उससे नहीं मिलूँगा थैंक्स पर एवरिक, मुझे उससे मिलने का दुबारा मन किया क्या बात है ऐसी पीसर, मुझे से मिलने आया है ना, एक फ्लावर बुकेल आ सकते थे ना, गन लेकर आया है भले ही आप बड़े आफिसर हैं, आपको देखकर लोग डरते होंगे, लिगनिक लड़की की सामने कैसे पीशे ना चाहिए, इस बारे में आप कुछ भी नहीं जानते ना, मानते हैं नहीं से हाँ मैं मानता हूँ और आप कुछ ज्यादा ही अनकमफिटेबल है करेक्ट क्यों? नहीं है, यह चेर चेर? आपकी देदी भी अनकमफिटेबल फिल कर रही है, जब मुझे देखती हैं, यह मैंने हॉस्पिटल में देखा था, क्यों आपने पूछा क्या? मुझे पता है, आप एक पूलिस वाले हैं, आप मेरे साथ बैट कर बात कर रहे हो, इसलिए जो क्रिमिनल्स होते हैं, वो हम पूलिस वाले को देखकर अनकमफिटेबल फिल करते हैं बाकी लोग अनकमफिटेबल क्यों होते हैं? आप मेरी दीदी को क्रिमिनल कह रहे हैं? नए, ने, हम लोग येक साधरन इंसान ही हैं. वे आ नॉर्मल पीपल, एड़ नॉर्मल परसन. मैं ये कहना आठा था. उनने भी ये बता देना. ऐसा है, देखते हैं, कि आप कितने नॉर्मल परसन हैं. मेरी बुलाते हैं, आप आगए, इसकलेट हैंड्स. क्यों इस तरह फार्मली बात कर रही हैं? नहीं, आप बिजी रहते हैं, लेकिन मैंने आप से मिलने का फैसला किया था. बहाँ निकले काफी दिन हो गया ना. सुचा, आप से मिलकर देश का हाल ही जान लेती हूं. सिटी एक दम शान्त हैं ना, इसी पिसा. क्यों नहीं, आप हैं तो शान्ती होगी. एक्चलिय मैं भी इतना बीजी नहीं हूं, सिर्फ कंट्रोल रूनी है. जिन्दकी की तीन महीने तो बेकार हो गए. सपनों में भी अब दिवारे ही नजर आती हैं, इसलिए कल में पॉंडी चरी जा रही हूं, अपनी दीदी के घर. दीदी तो उसी दिन चली गई थी, उनसे मिलने का मन कर रहा है. इसी पिसां, क्या आप मेरे साथ चलेंगे? आपने काना क्या बीजी नहीं है? आपको आना होगा. मैं आपको बहुत खूबसरे जगे ले जाऊंगी. आपको बहुत पसंद आएगा. चली ना. अब चलें क्या? टाइम हो रहा है. I had a good time. बहुत दिनों के बाद. Thanks to you. मुझे कुछ बात कर नहीं है. घड़ी मत देखिए. मुझे बात कर नहीं है. आपके बारे में कुछ पता चला है मुझे. क्या है? जिस दिन एक्सिडेंट हुआ था उस दिन की बात है. मुझे लगा किसी ने मुझे वाटर टैंक से उठा कर भीका. जब हो शाय तो बहुत दर्द हो रहा था. इतना कि मैं बरदाश्ट नहीं कर पा रही थी. और फिर अचानक मुझे लगा कि कोई मुझे उठा कर ले जा रहा है. ACP आफिसर. मैंने देखा था. कार में आपने मुझे अपनी गोद में सुलाया. मैंने देखा. आपके शट पर मेरा खून था. मेरे बैते खून को रोकने की कोशिश की. कातो में तु जल्दी चलो अब ड्राइवर से कह रहे थे. मुझे सब कुछ पता है. मैं सब देख रही थी. आप रो भी रहे थे. क्यों? मुझे हॉस्पिटल में एड्मिट किया. फिर मेरी आखों के सामने अंदेरा चागया. लेकिन मैं मरूंगी नहीं. ओफिसर. एक बात बताईए. अगर मेरी जगे आपकी गोदने कोई और होता, तब भी आपकी आँखों में आसुआ थे? मेबी. लेकिन उस वक्त आपकी गोद में मैं थी. हॉस्पिटल में जब आखे खोली तो मेरे सामने आप ही थे. तब मुझे दर्द का एसास नहीं हुआ. मैं बहुत खुश थी. ओफिसर, मैं साफ साफ कहती हूँ. और मुझे ये कहते वे शेर्म नहीं आ रही. मैं आपसे प्यार करती हूँ. ट्रूली, मैटली, डीपली. नहीं माया. सिर्फ प्यार मत कहो. तुम्हारे ये कहने से पहले कि तुम प्यार करती हूँ. एक फिलिंग थी, वो अच्छी थी. उसे वैसे ही रहने दो. मुझे ये पहले समझ लेना चाहिए था. गल्ती मेरी ही है. मैं कोई वज़े नहीं देना चाहता. लेकिन मैंने अकिला रहना सीख लिया है. मेरे घर में किसी और के लिए कोई भी जगे नहीं है. और नहीं मैं किसी को दुखी करना चाहता हूँ. Literally. Anyone other voice. मेरे बारे में आप क्या सोचते हैं, ये नहीं पूछा. मेरे प्यार को एक्सेप्ट कर लीजे. मेरे दिल में जो था, वो बताया. आप यही बोलेंगी, ये मैं जानती थी. अब चलें हम आफिसा, चलें. मेरे आखों के सामने, वो मुझे बदल रही है. मेरे दुनिया को बदल रही थी. वो मुझे पसंद नहीं था. मैं सोच रहा था कि उससे कहीं दूर चला जाओ. लेकिन मुझसे होनी पहा है. हेलो माया, कैसी हो आप? अच्छी हूँ. आपने फिर से स्कूल जाना शुरू कर दिया? हम, दो हफ्ते हो चुके हैं. आप यहां मुझसे मिलने आई हैं? मैं यहां किसी और को तो नहीं जानती. ठीक है, चलो. मैं कॉंसेंट्रेट नहीं कर पा रही, मैं कलास नहीं ले पा रही, और सारा गड़िक भूल रही हूँ. स्कूल में किसी से खुल कर बात नहीं कर पा रही हूँ. भूख नहीं है, नीन नहीं आ रही. इसकी वज़े आप हैं यह बताना था. मैंने सोचा था, आप से नहीं मिलू, क्योंकि मुझे गिड़गडाना पसंद नहीं, लेकिन मुझे उसकी परवा नहीं है. मैं आपको पसंद करती हूँ. मेरे प्यार को अपना लीचिये. बस यही कहने यहां आई थी. और एक बाद, आपने उस दिन कहाता कि आप एक नॉम्मल पसंद है. I'm sorry, आप एक नॉम्मल पसंद ही है. अगर ऐसा होता, तो आप मेरे प्यार को कभी नहीं ठुकरा दे. वो जो कह रही है, वो सही है. You're not a normal person. मैं आपसे प्यार करती हूँ, truly, madly. I'm sorry, पर आप नॉम्मल पसंद नहीं है. अगर ऐसा होता, तो आप मेरे प्यार को ठुकराती नहीं. मैं आपसे प्यार को नहीं जानता, मुझे आपसे बहुत सारी बातें करनी है. बात कर सकता हूँ? I love to. चलो. माया, तुम्हें क्या चाहिए? मैं समझी नहीं. मैं ये पूछ रहा हूँ कि तुम्हें मुझे से क्या चाहिए? मुझे आपसे शादी करनी है. आपके साथ जिन्दगी भी तानी है. आपके साथ रहना है. मुझे आपके साथ मुस्कुराना है. जगडा करना है. आपके कंदे पर सररक करोना है. आपके प्रती हमेशा पागल रहना चाहती हूँ. I want to make love to you. तीम बच्चे होंगे हमारे. और वो बच्चे शकलों और अकल में आपकी तर होंगे. मैं इन आखों को हमेशा देखना चाहती हूँ. और फिर एक दिन मर जाना चाहती हूँ. यही चाहती हूँ. क्यों? मैं कोई यह जॉली घुमने फिरने वाला लड़का नहीं हूँ. I am a police officer. खत्रा मेरे आस-पास मन रहता है. तुम्हारी और मेरी उम्र में 6 साल का फासला है, माया. Why me? It's a girl thing. आप नहीं समझ पाएंगे. अगर मेरी जगे होते तो समझ जाते. ठीक है, ओके. शादी कर लेते हैं. मैं तुम्हें पसंद करता हूं, माया. जिस दिन तुम्हें पहली बार देखा, उसी दिन से. बगर मैंने दिखाया नहीं. और इसके आगे चुपानी पहूँगा. आज से एक महने बात, हम शादी कर लेंगे. उसके पलकों में आसूँ और चुपर खुशी. उसने जिस खुशी से मुझे देखा, वो मैं कभी भूल नहीं सकता. उसी पल से, उसके साथ जिन्दगी बिताने का, मैंने फैसला कर लिया. एक हफ़ते के बाद, शिरिकांत, अरूल, इला मारन, और मुझे फिर से क्राइम ब्रांच में ट्रांस्फर कर दिया गया. गैंग्स्टर सेतु की फाइल ओपन कर दी गई. और ऑपरेशन से तू चला. और इसके दस दिन पहले, मेरी जिन्दगी में पांड़ा नाम का शक्स आया. पांड़ा. सेलम में उसका जनम हुआ. 19 साल की उम्रे में उसने अपने बाप को मारा और वो मुंबई चला गया था. आठ साल के बाद, आज उसके सर पर 32 केस रेजिस्टर रें, और महाराश्टा पोलिस उसकी तलाश कर रही है. पंधरा एक्स्टाउशन, 9 मर्डर, पंच अपहरन, एक डकैती, एक बैंक रॉबरी, और आखिर में, अश्विन नाएक नाम के लोकल ML कम बर्डर. पंधिया को अरेस्ट करके, मुंबई जल भीज दिया था. 6 महने अंदर था. 6 महने और 9 दिन, वो वह वाँ से फरार हुआ. और फिर, पूरा मुंबई शहर हिल गिया था. मुंबई के जल से फरार हुआ पंधिया, सिधा चिन नहीं आया. जब सेतो की फाइल रियोपन की गई, तो उसकी सारी फिस्ट बहाद निकली. उसमर्थ हम लोगों को सिर्फ एकी चीज़ के बरे में पता नहीं था, कि क्राइम ब्रांच जिस से तो के भाई को ठोण रही है, वो मुंबई से फरार गैंस्टर पंधिया है. यही है, अपनी जगे और हमारे आदमी. मेरे लिए अपनी जान भी दे सकते हैं, और तेरे लिए भी. पंधिया, जब मुझे पता चला तो जेल में है, तो मेरे हाथ पर काम नहीं कर रहे थे. क्या करूँ कुछ समझ में नहीं आ रहा था. मैं आपाहिस हो गया था. यहां भी पुलिस ने मामले को गरम करके रखा है. पुलिस, बाई, मुंबाई में एक शिंदे नाम का पुलिस अफिसर है. जेल में उसने मुझे बहुत मारा. आदे घंटे में उसकी मौत होगी. और मौत भी ऐसी, कि जिसमें एक खरोच नहीं आएगी. अब तक तो हमारे आदमीं पहुंच चुके होंगे. उसके 17 साल के बेटे को उठा कर, दो दिन उसे अपने कबजे में रखकर, शिंदे को रूलाने के बाद, उसके बेटे की लाश को पार साल करके उसके घर भेज़ देंगे. और ये खबर सारे पुलिस वालों को पहुंच जाएगी बाई. फिर हमारा सामना करने से पहले सौ बार सोचेंगे वो. याद रखना मेरी बात. बिल्कुत सही कहरो तुम. यहाँ भी तिन चार पुलिस वाले हैं. उनके साथ ऐसा ही कुछ करेंगे, तब ही उनको अकल आएगी. ऐसा ही होगा. या सेथु भाई, पांडिया भाई याए है, जब कोई मिनिस्टर आता है, तो बैनर लगांके धूम दाम से जशन बनाता है. उसी तरह पांडिया भाई का भी एक बैनर लगाते हैं. वो अभी कमिशनर ओफिस के सामने भाई. हेई, पांडिया के लिए मैंने यहाँ बैनर बना रखा है रहे. सेथु भाई, कमाल भाई. सेथु भाई, इसकूल के बच्चे को लाइन में खड़े लगे फूल देते हैं ना, उसी तरह पांडिया को कुछ देते हैं. मोजा कोई फूल भूल नहीं चाहिए है. यही है उस प्रोडुशर का बेटा. तेरे ना वारून नहीं किया? हाँ. अपने शिकार को फसाने के लिए. तुम्हारे पापा नी स्टूडिय बुला है, चलो. हेलो? हाँ जी. है, तेरे बेटे को हमने किड्नेप किया है. अगर तुझे अपना बेटा जिन्दा चाहिए, तो पचीस लाग का इंतिजाम कर. शूटिंग चल रही है. इसलिए पैसों का इंतिजाम करने में तुझे परिशानी नहीं होगी. समझ गया? मैं एक ही बार बोलूँगा, पुलिस के पास मत जाना. वरना ये मामूली आपरण का केस नहीं रहेगा. सीताराम के पास पैसे हैं या नहीं? बिल्कुल हैं. वो इस वक्त पैसों से खेल रहा है. वो बहुत अमीर आग्मी है. तो फिर हमारी धमकी देने के बाद वो पुलिस टेशन में क्यों बैठा है? ये अरुन, तेरा बाप तो तुसे प्यार करता है नहीं है. वसे तेरी उमर क्या है? 11 सार. भाई, लगता है सीताराम को वक्त की निजाकत समझ में नहीं आई. उसे संठा बेखे हैं. चाहिए! रुका! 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 ये भगवान! ये बेवकूफ, हमने एक बार बोला, और किलियर बोला, पुलिस के पास मत जाना, आपस हमांडवाली करते हैं, लेकिन तुने सुना नहीं, जिस घर के बाहर तेरा बेटा खेलता था ना, आज उसकी लास तेरे सामने पड़ी है, क्यों किया रही है ऐसा? ये बेटे को माह डाला तुम लोगा नहीं जानते हो कि मैं क्या चीज हूँ? ये बाकवास मत कर, सब लोग तेरे घर पे हैं ना, दुख में रो रहा हैं, वो तेरी बेटी शेल्वी हैं ना, वो इस वक्त मातम में शामिल क्यों नहीं कभी सोचा क्या तुने, कहा है तरी बेटी, कहा है, बोल, बोलना कहा है पे, शेल्वी, शेल्वी, तेरी बेटी इस व हजार के नोट है बाई सब सौसो नोटों के बंडल में हैं अगर ये कम उसने पहले किया होता तो लड़के को मारने की जरूरत नहीं पड़ती है उसके लड़की को उठाने के बाद ही उसकी अकल ठीकाने आई है बाई सिंपल बड़ पावरफुल बाई लड़की खुबसूरत है है ना उसकी लड़की के साथ इंजा करने के लिए हमारे आदमी तड़प रहे हैं लेकिन लड़की के साथ जबरदस्ती नहीं करना चाहिए लड़की की मर्जी शामिल होनी चाहिए समार पड़ होना चाहिए मैंने अपने आदमें से कह दिया कि पर हमें राज करना है अप्राद चंगल के आग की तरह पूरा शहर वहशत में था से तून तीन मेहने में छे लोगों का पहरम कर चुका था चार बखे थी तेरा माइडर्स और ग्यारा लोगों को लूटा था गाड़ी कैसी है रहे कहीं उड़ मत जाना नंबर अच्छा है तब तक डिपार्टमेंट को पता नहीं था कि सेदू के पीछे पांडिया का हाथ है उसकी प्लानिंग के हिसाब से सब कुछ हो रहा है यह पूरा शहर अपना है ताम बरम से लेकर रैनूर तक सब तरफ हम ही हम है पांडिया अच्छा वा तुँ आ गया पियो पियो सेदू पर हमने निशाना साधा और उसे खत्म करने का हमने प्लान बनाया है चल चल जाते हैं चिंता मत कर सेदू बाई मैंने बोला ना आपको बहुत ज़्यादा बुखार है लापरवाही करोगे तो मौत कनफरम है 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 पूरे शहर में पुलिस को जिसकी तलाश है वो मैं हूँ यह बुखार मेरा कुछ निवो खाड़ पाएगा मेरी बाद तो आप मानो गी नहीं ए चल दे गाड़ी निकाल वासुसेट सेथू त्रिशूलम स्टेशन नहीं चाहिए सिंगल पट्टू रेलवे स्टेशन सीध सिंगल अंदर आजाना वह भी एक घंटे के अंदर अकेले आना संजा है कि शरी हम लोगे एरपया सेंबल हो गया है इंफोर्मेशन करेक्ट है ना इंफोर्मेशन करेक्ट है प्रिशूलम स्टेशन पर नहीं वही सी स्टेशन पर मिट करने वाला है वासूसेट तो आग भी I think we should take positions I think we should take positions Police! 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 य pneं ल१क जो कि अ जू राइबा है थाना य ज रढ एकु न यु औरै य जढ थाना वे ना है पॉर जब जो चाहता था ना बिलकुल अब इसका क्या करना है जैसे फेल्मों में अथकड़ी पहना कर घसिट कर ले जाते हैं वैस तरह जाते हैं जेताओने लेकिन तुरे सुना नहीं ले अबमार इसे जेल में डाल देते हैं कुछ लोगों का नाम उखलेगा उसे उठाते हैं इसके फीचे बड़े-बड़े लोगों का नाम छूपा है ए है किसे चाहिए चार पाज बड़े लोगों का नाम अरॉल इससे पूचिए कि सी भकवन को मांतना है तो प्रार्थान करनी के लिए बोल दे देखने में तो यह ऐसा ही लग रहा है अपनी आखे बंद करने के लिए बोली से इससे जिंदा चुणने का मन नहीं कर रहा है मेरा सेतो डर लग रहा है अगर डर होता तो तुट्टुपड़ी में आने की हिमत नहीं करता सेतो तीन साल से पूरे शहर को हिला कर रखने वाला दादा डिपार्टमेंट की रात के नीद उड़ाने वाला एक देश तो ही अब नहीं रहा मुझे रुदकर्व है मैंने जिस तरह से उसे मारा उसका मुझे जरा भी पच्चतावा नहीं है बस उस वक्त मेरे जहन में ये खुशी थी कि अब शहर शांद रहेगा फिक्र करने की कोई बात नहीं है चलो पांडिया भई चल लेगा से उस वक्त पांडिया नाम का कोई है ये मुझे पता नहीं था पांडिया ये क्या हो गया पांडिया तुई एक बार बोल पांडिया हम तेरे हुकम का इंतजार कर रहे है वासु सेट अभी कहां पे है उससे पात में ढूंड लेंगे वासु सेट से ही पुलिस वालों वासु सेट को मारना होगा उसके पूरे परिवार को मारना होगा हां HR कर देते हूसे 'Sय्प razor कर दे से यूचे का बदा लेना होगा बदला इतना खौफ पया क arisesयाव प्लाइन करो कशन्यक्रा अपनी पूरी टीम के साथ था चैयार हो जाओ हर जगह हमारे आद्मी होने चाहिए अनुस सेलवन के घर में जो कोई भी मिले माप भाई बैन बीवी बच्चे कोई भी बचने न पाए उसे तुब भाई का बदला लूँगा मारूंगा उन्हें उसे तड़ता हुआ देखना चाहता हूँ तुम लोग ये काम करोगे की नहीं करोगे जल्द साथ एक दिन कविश्तर ओफिस के स्थामने बात कर रहे तो दोनों मिनने देखा बक्ता बोलता हूँ गर्फ्रेंड है उसकी वह हाई पिछले हफ्ते थोड़ा बीजी था मुझे अग बार से पता चला अभी फ्री होए ना टोटली इसे स्वाती है हलो श्रीकांथ हालो अभाना श्रीक जावा जोब वेलो, पांडिया को फॉन कर यह मेरा हाइड आउट है मैं यहाँ एक्चुली किसी को बुलाता नहीं हूँ मुझे यहाँ के लिए रहना पसंद है अभी तुम्हारे लिए यह रूल्स मुझे बदलना होगा बदल लूँगा? नई, मैंने बदल दिया यहाँ इतना अंधेरा क्यों है? यहाँ कर्टन और खिड़कियों को मैं खुलता नहीं हूँ मुझे अंधेरा पसंद है अब अच्छा लग रहा है ऐसे रहना चाहिए मैं नहीं कह रही हूँ लेकिन ऐसे रहेंगे तो अच्छा होगा आज के बाद आपके लाइफ कलरफूल होगी यहाँ पर यहाँ पर बैठते हैं ना अब अब आप अब आप अब आप कमीने शेत्टू को धोका दिया तुने इतने तिनों से शेत्टू से जिंदगी की भीग माग रहा था हमारे स्कूल में बच्चों को एजिल एडमिशन मिल जाएगा पहले सप्लाइकने की ज़रूरत नहीं है डोनेशन भी नहीं लगेगा लाइन में भी खड़े नहीं रहना बड़या और क्या मैं क्वालिफाइड मैथमेटिशन हूँ कुल मिलाकर मैट्स में अवल तो हमारे बच्चों को मैट्स के लिए ट्यूशन बहार नहीं लीना पड़ेगा और आपको भी पढ़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आप नहीं पढ़ा पाएंगे यह मुझे पता है इस सच में और क्या आ बच्पन में बहुत मोटी थी लेकिन डायेट और क्षिसाइब से पतली हो गई पतली हो गई हाँ पतली अगर चोड़ दूगी न तो फिर से पहले जैसी मोटी हो जाओगी मैं सच क्या रही हूं बहुत मोटी थी मैं तुम कहां थी इतने दिनों तक मैं यहीं थी बस आपने देखाने मुझे मन कर रहा है आज से तुम्हारे साथ जिन्दगी शुरू करो हलो कौन है वो नो वे नो वे ठीक है आई कॉल वे बैक ओके हलो या कौन है तु क्या है रे अपने आउको बहुत बड़ा पुलिस ओफिसर समझता है कौन है तु तेरा नाम बता बासु की खबर सुनी क्या तुने उसके दिवार पर लगे खुन के धब्बे को मिटाने के लिए कम से कम ती महने लगेंगे तुने बहुत बड़ी गल्ती की तुने हमारे सेतु को मारा ना तुझे उसका जवाब देना पड़ेगा गिन गिन के बदला लूँगा तुस्से जो बोल रहा हूं ध्यान से सुन तु धरेगा रोए गरे तुझे दर्द का हैसास होगा देखेगा क्या तुझे पस्तावा होगा कि तुने पुलिस के उक्ती ज्वाइन क्यों की अभी जो लड़की तुरे घर में साथ बैटी है वह तरी के लफेंड लेकिया बहुत खुब लखना मेरी बात यह तुझे मैं चैलेंज दे रहा हूं वे आज अगर मैं चाहता ना तो तुझे और तेरे साथियों को उस ओफिस में खतम कर सकता था लेकिन उसमें मजा नहीं आता ऐसे भी मेरी बात सुन तेरी उल्टी किंती शुरू हो गई है दो से तीन दिनों के अंद सिल्वराज सेर किसी और काम करने के बहाने बहार जाकर देखो कि कोई अपने एरिया में खड़ा है क्या क्यों सेर आसपास जाकर देखो कोई मंडरा रहा है क्या ठीक है सर कोई नहीं सर बस एक ओटो खड़िये ओटो हाँ सर इस गली के कॉर्णर पर है क्यों सर कोई प्रॉब्लम है क्या फोन पर एक धमकी मिली है तुम दुनों यही पर खड़े रहो तो के सर अलर्ट रहना सर क्या चल रहा है यहां पर सॉरी माया एक छोटा सा काम है जाना पड़ेगा आपक करके अपाट्मेंट में मेरा बेट करने के लिए के लिए बुलना सारे लड़कों को वेपन के साथ आने के लिए बुलना मैंने कमिशनर को इनफर्म कर दिया है ओके आप ऐसे ही घर से बाहर निकलते हैं क्या अब कभी का बार चलो संबल के अब नीचे संबल के एक मिनिट बाया हां यह खड़ी रहा है भारती भारते बारती जरा बहार जाना है ऐसा क्या सर गाड़ी में बैटिया मैं चोड़ देता हूं आपको आए सर बारती माया नमस्त्री आपने बताया है नहीं सर अच्छी बात है अपने शरीकान के खर पे चलो ठीक है अच्छी बात कर रहा हूं तुँ घर पर यह ना ठीक है मैं माय को लेकर खर पर आ रहा हूं अरूल सब कहां पर है बोल पांडिया अंदर ही है न वो हां पांडिया और वो लड़की उसके साथ ही है अंदर सिक्योर्टी के लिए बाहर कितने लोग हैं दो लोग हैं कॉंस्टेबल्स दूसरी कोई सिक्योर्टी पुलीस पुलीस की वेन ऐसा कुछ ऐसा कुछ भी नहीं है अभी उसे मार सकते ह शायद मार सकते हैं अब तेरी तो जो पूछा वो बोल मार सकते हैं या नहीं अगर वो कहीं बाहर जा रहा तो उसके पीछे जा और मुझे फोन कर मैं आ रहा हूं बीस मिनट में पुलिस वलों की जिंदेगी में ये धमकी बगरा कोई हैरानी की बात नहीं है लेकिन वो कोरी धमकी नहीं थी ऐसा मेरा दिल कह रहा था वो काउने मुझे पता नहीं उसने वास उसे को मार डाला उसका अगला निशनम आया है और उसके जरीव वो मुझे मुझे लगा कि वो उसी रात मिले खर पर हामला करेगा और बदले में मैं भी पार करने के लिए तायार था हाई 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 कम हाई हाई है कम कम है कम है आये न अंदर स्वाती, एक घंटे में आते हैं तुम्हारे बारे में माया को बहुत कुछ बताना है, हराम से आओ अन्वू, कौन है वो? वो कौन है मुझे तो नहीं पता, सीदो का कोई खास लगता है उसके आवाज में बदले की आग थी स्वाती और हम लोग आफिस में थे, यह उसको अची तरह से पता था आज पूरा दिन उसने मुझे फालो किया उसके आदमी मेरे खर के बाहर आटो में बटकर वाच कर रहे थे मुझे पता है उसने कहा था कि वो माया को उठाएगा, माया को तुम लोगों को, उसके बाद मुझे आज रात को पकका अटेक होने वाला है वो कौन है मुझे देखना है अपने पांच लड़कों को मैंने बुलाया है हम चार लोग, बस है न? ठीक है, अगर वो नहीं आया तो वो पकका आएगा, let's give him a surprise boys एर अफिक and Anthony, sorry guys आपके नीन खराब कर देखना कोई बात नहीं सर एक अच्छा action block हो सकता है या कुछ ना हो, ऐसा भी हो सकता है और अगर कुछ नहीं हुआ, तो मुझे बाफ करना action block हो तो enjoy करो, okay this is the plan thoseWorld अर्पो बातो वान सको बच्चा सेव जर उन्थे झाँ ING य democr ैघ मुश ॹ स Tort जी मेन बुलतान वाइगा याण पबंगयोति फ्रिप्वित खर्स इंगो मेरीológल याण उन्यान इंग्व resort मिल थे अर्स तqui संह परहिए कैना वूप बेश्लियर, टदभर सबसे दीद्क जा जा जिन ड़ा कर CT-02 छाहिए? वह जा का दीजेए? अट्रेया पेट्रवार्ड, अन्रू सिल्वन हीर, चन्ने के करीब अट्यार बिरीच, तुरंस अभी एंटर करो ओ शिट, मारूति वैंड में वोलों रॉंग साट से जा रहे, अट्रेया फ्लाय ओवर, उस तरफ तुम लग हो क्या, डिपलाई करो अट्रेया थे तुम तुम खिलेवस, बिलिए एंटर्वार्ण से लिएक। झाल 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 पुलिस तेरी सारी गोलियां खताम हो गई क्या बैए आजा एक किसके कितना था भया आज तुसे जिन्दा नहीं चड़ूगा और तेरे बरने के बाद वो लड़की जिन्दा की बरने कि आजा मेरे प्राद रहेगी आजा दा हुआ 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 आजा करते हैं अच्छ पाण्डियाँ नाम तो सुनाइए ओगा महराश्ट्रा पुलिस का रिकोर्ड जाके खंगाल तामिल्नाडू पुलिस की बैंट बजा चुपाँ क्या करेंगा भैज तेरी मौद तेरे करीब है अब मरेगा तु मैं उस रड़की को उठाके ले जाऊंगा ए अन्बू सल्वाम जब उसकी हालत देखेगा न तो बहुत की भीख मागेगा भै तु जो हुँ ँट एड तु सर लो खीक है लेकिन सर थोड़ी दर पहले मुंबई क्राइम ब्रांज से आया हुआ इंफॉर्मिशन फैक्स है यह आज की तारिक में मुंबई पुलिस के फाइल में इसके उपर 32 किसिस हैं एक्स्टॉशन जमीन कोहड़ अपना किड्नापिंग मर्डर छे महीने इसको जेल में रखा था तीन महीने पहले पुलिस की कस्टड़ी से फरार हो गया था यह वही है हॉस्पिटल से पांडिया मुझे याद आया उपनार पहले मैंने जेसेपी गनेशन से बात की थी सेलम नौर्थ और पांच मिनिट पहले फोन पर आई इन्फॉमिशन हमने जिस सेतु को गोली मारी थी उसका काम है आतुर सेलम के करीब 48 किलोमेटर की दूरी पर उसकी माँ एक प्रोस्टेट्यूट है उसका बाप दलाल है ये बात हम सबको पता है लेकिन हमें जो पता नहीं है वो जैसे पिस आपने हमें बताई ये लगबा 11 साल पहले की घटना है उस समय से तो तुतुकूडी में छोटे लेवल का गुंड़ा था उमरे 24 साल उसका एक सगा भाई है जो अपने माँ बाप के स उसका सगभाई पांडिया वहां पोलिस की कस्टडी से फरार होकर मदरास में तीन मेने रहा है जब हमने सेतु का एंकाउंटर किया था उसी वक्त पांडिया भी उसके साथ था इसका मतलब यह हुआ कि वह सेतु का बदला लेना चाहता है सिंपल मैं हिफाज़त के लिए अभी सेकुरिटी गाड का इंतजाम करता हूँ इस बारे में तुम मुझे एक लेटर लिख कर दो माया को इस प्रॉब्लम के बारे में पता है क्या नहीं सर तुम लोग पूरी तरह सतर कर रहा हूँ यह लोग बहुत है खतरनाक है तुम लोगों के लिए अडिशनल सेकुरिटी फोर्स का इंतजाम करता हूँ वो तुमारी काउंटर फर्जी की वज़े से जख्मी जानवर बन गया होगा अगर इस नजरिये से सोचोगे तब ऐसा करेगा वो पांडिया बोलो कहा रहता है मेरे को पता है जे टोल शिराम स्ट्रीक 752 फोर नमबर 3712646 मेरे को पता है बोलो वही है चल चल जल्दी चलते हैं इस नौड़ पेशिंट्स कैसर वो एक जुनून के साथ आएगा अगर वो मारना चाहता है तो कहीं से भी मार सकता है कभी भी तुम सोई थी क्या आप भीग है क्या यह तो पसीना है अन्बू मैं सोने जा रहा हूं सुभा बात करते हैं में क्यों सेल्फ कॉंफर्टेबल या शूर स्वाती स्वाती माया कहा है उपर रूम में सो रही है इस एवरिटिंग ओके आधी नीद में खड़ी हो जाके सो जाओ सोती माया को लेकर मैं सुभा जल्दी चला जाओगा शिरिकान को मुझे सबरे फोन करने के लिए बोलना मैं यहाँ इस सोफे पर सो जाता हूं एंधी बिए सब्सक्राइब करा जा रहे हैं सुरी माया जगा दिया क्या मै बैठिये ना नीन नहीं आ रही है बुले क्या हुआ माया एक प्रॉब्लम है तुम्हारी जान को खत्रा है मेरी वज़े से मेरे काम की वज़े से वो कोन है उसके परे में हम पूछताच कर रहे है तब तक तुम सुरक्षी जगा पर रहोगी तो मैं कमफरड़ेबल फील करूँगा हम सुभा जल्दी से जाग कर आके गंदी से स्यादा और कोई सुरक्षिक जगे मेरे लिए नहीं हो सकती आई वितियो माया सीरियस बात है तुम्हें खत्रा है थोड़ा संबल कर रहना सुभा होने के पहले निकल नहीं तुम सोजाओ इसी भी सा जब आप है तो मुझे कैसा खत्रा आप लोगों को मार कर मुझे नहीं बचाएंगे कोई एसीट फेखता है तो आप इतनी हिमत दिखाते हैं दुश्मन कोई खत्रा है माया ओफिसर मेरी उम्रे पता है आपको 24 पता है क्यों पूछा क्यों इस किस के लिए 24 साल इंतिजार किया है अब मैं एक सेकंड भी वीट नहीं कर सकती मेरे कार मेरे साथ तुम्राओ एक मेनी पहले कहा था तुम नहीं चाहिए आज क्या रहे हैं तुम चाहिए पुलीस वाले ऐसे ही होते हैं क्या जब तुम लोगों ने सेतु को मारा था तो बहुत हंस रहे थे ना अब हंस के दिखा जो पुछता हुए पता उस लड़की को कहा रखा है और तेरे साथ जो अपीसर रहते हैं उसका खर का है रहे अगर नहीं बताया तो जान से बार दूंगा एक मामली लड़की और अपने पांच बज़े कहीं जाना है आप कह रहे थे ना कहां जाना है स्कूल है मैं जब तक ना बलू तब तक स्कूल वगरा नो नो वे वन सेक्ड़न कर दो और हम सेक्ड़ित कौन है वो सर जब पुलिस को इतना मामुली समझ रहा है सीधे पुलिस के घर में खुस कर सीधे पुलिस वाले को ही शूट कर दिया जस्ट प्रूव पॉइंट कितने हिम्मत है उसमें इला को मारना नहीं चाहिए था सर सेत्य को जो हमने मारा हमें जो कम दिया गहाँ था हमने वही किया न सर यह कोई गुना है किया आइप फिल रिस्पॉंसिबल उसे मारना है सर उसको मारना ही होगा लेकिन अब हमारी साइट से किसी की भी जान नहीं जाएगे अब हमें कल इला मारन का दा संसकार करना है माया, कुछ दिनों के लिए मैं स्कूल में इन्फॉर्म कर देता हूँ, फिक्र मत करो स्कूल फाइल से तुम्हारे एडिस डेटेल सा ब्लैक आउट कर दूँगा, ओके, थोड़े दिनों बाद मैं महापरा आ जाओंगा, लोटते वक्त तुम्हें वहापस ली जाओंगा स्वाती, स्वाती को पूना भीज रहे हैं, उसका भाई वहाँ रहता है, वो एरपोर्ट पहुंच गयोंगे माया, फिलाल अपने दीदी को कुछ मत बताना, वो डर जाएगी माया, राजा, गाड़ी कहीं मत रोकता, माया, मैं आ जाओंगा बोगे जाओंगा ओ का बढ़ी को को समयो बोड़ी को बोलाई जाओंगा पेंचाकू करनन इसका नाम है सेतुक आदमी है अच्छा नाम है कि पंडिया कहा है मैं निजानता हूँ अधिया रष्ट कर दो मैं सरकारी कवाब बन जाओगा यहाँ और रहाँ है अंदर लेके जाए इसको लेके जाए फॉंदे देख जाए क्या हुआ भोल रहा था कुछ बात करनी है वही तो बात कर लिया ना दोपेर में मैंने कहा था ना कि पॉंड़ी चरी जाना है बस इतना ही वही तो लेकिन अचाना क्यों सिच्वेशन अभी ठीक नहीं है और माया को गये हुए अभी तीन दिन ही हुए है फिर इतनी जल्दबाजी क्यों यही बात करने के लिए है चला आया उसे वहां बेचकर मैं यहां हिजड़ी की तरख हमोश नहीं बैठ सकता चरीकान मैंने बहुत सोच समझ कर एक फैसला लिया है माया से मैं शादी करने वाला हूँ कल ही अब फिर मैं वहाँ तीन दिन उसके साथ रहकर उसे यहां लाने वाला हूँ वो कहीं और रहे इससे अच्छा मेरी घर में मेरी साथ रहेगी तो यह अच्छा रहेगा ना शादी मतलब? कहा? पता नहीं उनके घर में या किसी मंदिर में वहाँ जाकर उसकी दीदी से बात करने के बाद ही पता चलेगा मैं वहाँ पहुंचने के बाद कल मैं तुम्हें फोन करके बताता हूँ तुने फैसला कर लिया है? या अभी मैंने अरुल को भी इस बारे में बताया तुम्हें फोन लगा ही रहा था कितने में तुम आगए शादी में हमारी जरूरत नहीं है क्या नहीं श्री हम सबको एक साथ ही कठा होने की जरूरत नहीं है सबको पता चलेगा इट्स टूरिस्की हम वापस आते ही विल हैब गेट टूगिधर स्वाति का नंबर क्या है मैं उसको फोन करके बताता हूँ वो अपने फ्रेंड के घर पे रह रही है वहाँ फोन कनेक्शन नहीं है उसको बताने की सोच रहा था लेकिन ना बताओ तू कैसे वह रहा है वो मुझे फोन करेगी मैं उसको बता दूँगा वो मीजजबा क्रफ़ी बता रहा, आए, यही यहा है यही यही यहा सकते जी बताद़्ा अगले दिन माया और मेरी शादी हो गई उसके घर में हमारे खिलाफ कोई भी नहीं था मैंने जो अब तक देखा था उन्हें के तरह हमारी शादी भी बहुती खूब शूरत थी कर दो अगले खिलाए जो भी तरह हमारे खिलाए भी नहीं था श्री रन्बू रन्बू कैसा तू क्या हुआ शादी हो गई दोपर में दो बजे अ नहीं उनकी एक प्रॉपर्टी है पॉंडी चरी से 50 किलोमेटर की दूरी पर चिदमवरम के रास्ते में एक वाइपास है एक वुड हाउस लेक के उपर बनाया हुआ है बहुत एक खूबसूरत है और यहीं पर हमारी सुहागराद भी है कल शाम तक मैं महाँ पर आ जाओंगा और परसों वहाँ से निकल जाओंगा उसको लेकर स्वाति ने मुझे फोन नहीं किया श्री मिस्ट अल्यू गाइज सब लोग साथ होते तो बहुत अच्छा लगता उसने मुझे भी फोन किया था तुम्हे भी फोन करेगी अपना मॉबाइल आन रखना ओके ओके चलिएर बाई टेकर बाई आप खुशता है ना क्यों देखने से तो नहीं लग रहा टेंस लग रहा है आँखों में दुख इला मारा है अच्छा फ्रेंट था बट देट सोके तुम कोई फिक्र मत करो तुम बस खुश लो यही तुम्हारी खुश थी ना मैं तो बहुत खुश हूँ और मुझे बहुत सारी बाते करनी है बहुत कुछ बताना है हमारी जिन्दगे कैसे होनी चाहिए हम कैसे रहेंगे लेकिन एक रात काफी नहीं इतनी सारी बातों के लिए टाइम चाहिए इसे भी बोलो ना बोलती हूँ आखे बंद कीजी ठीके मैं अपनी आखे बंद करता हूँ क्या कह रही हो एक या दो खाइशे बताने के लिए एक रात काफी है क्या बोलो क्यारी इसे लिए 1 प्यारी आखे बंद कीजी इसे जाओे अधे जाइशे अच्याप क्यारी दोशे है तुमाल खम आखे बंद काया क्याक, वुछ सब्सक्राइब है सब्सक्राइब तरुजोगत में अंगा बोला था था ना प्रयुन से काट चियान थे थे सिर्डिन हम भर जाना चाही था मार डाली से, मार डाली से, चोटा निये, माया, तुझा रारे, माया, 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 तो तो जोड़ो तो जोड़ो है च्छुड़ो जोड़ो थो पूर आज के बाद यह मेरे साथ रहेगी देखेंगा तू देखेंगा तेरी तू तो माया! मेल, कतान, अन्बूस एलबाम, लेके चल इसे! मेरे लिए मेरी खाकी वर्दी सब कुछ था, आज उसने मुझसे कीमत मांगी, माया के रूप में, वो लोग उसको लिकर चले गए, सब कुछ मेरी वज़े से हुआ, मुझे मरना नहीं है, माया को बचाना है, मेरी माया को मुझे बचाना है! आ BROWN, हान्भू, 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 हान्ू! अन्भू, हान्भू, हान्भू! आरून opposition कीए, हानभू! अरूल यह दिम्त है रहे चारे उचा अन्बब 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 इसे उड़ाना अधा मया का है थे आप तो घर जाके देख झाल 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 तुझे छोना निये क्या जैवो बाबो जावँ ठीक है तुझे आज़े जाल जाल ठीक है नए तु नौर्थ इंडेन है क्या? तेरा गाँ काँसा है? तु तमीर भाई लड़की नहीं लग रही? तेरा कलर, तुरे बालों का रंग, क्या मस तरी, तेरी तो, छे, तु जूठी है, इसलिए मैं रुक रहा हूँ, कर रात को तेरी सुहाग रहा थी न, अच्छा था, तुझे पहनने की जरूत नहीं है, तुझे इसकी जरूत नहीं निकालने से, उतार दे इस मंगल सुत्र को, आज के बाद तुझे इसकी जरूत पड़ेगी भी नहीं, अब कर वो पानी के अंदर मर भी चुका होगा, क्या हुआ बता, वो चारों बहुत हिम्मत दिखा रहे थे न, हाथों में बंदूक थी तो किसी को ही मार देते, उन्हें वो सबक सिखाया कि पुलिस वाले को रूह का आप जाएगी, कल का अखबार यही है जिन्दगे, सबके लिए अन्वसेलवम की भी है, कमीना साला है सिस्टर, डॉक्टर को बुलाओ, कौन जो हॉस्पिटल है, पांडेचरी गॉवर्मेंट हॉस्पिटल, कितने दिन हो गए, कई दिनों से आप यहाँ पर है, आप शांत हो जाएए, प्लीज, सर, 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 नर्स, है, बेहुच्टर, मुझा यह सब देशिए, मेरे पास बाज क मुझा यहाँ जाना है, म.A.C.P. Anbu Selvan, Assistant Commissioner of Police, Crime Branch, ACP Harul को बुलाओ, phone number 98410-65486, call him, call him, call him, बुलाओ, Harul को, सर, Harul! Anbu, कुछ नहीं होगा, मेरी बात पांगा, सब लोग बहार जाओ, मुझे बात करनी है, बहार जाओ सब लोग, जाओ यहाँ, जाओ यहाँ, अनबो, प्लीज, स्ट्रेस मत लोग, लेट जाओ, मैंने बोलाओ, क्यों श्रिकांद, स्वाती नहीं आई, अनबो, मैंने तुछे जूट बोला, अपने काम के साथ भी कद्दारी के, उस वक समझ में नहीं आया कि क्या करो, वो लोग, स्वाती को उठा के ले गए, वो उनके हाथ कैसे लगी मालूम नहीं, एरपोर्ट तो तो मैं खुद छोड़ के आया था, उन लोगों ने मुझे बुलाया, और मेरे आखों के सामने ही उन्होंने, अगर उनकी बात नहीं मानता था, उसकी करदार काट डालते, उनके मेरे शेट में माइक रखकर, तुम्हारे घर बेजा था, और हमने जो भी बात की वो, वो उन लोगों ने सुन ली थी, तुम्हारी गन भी मैंने ही बदली थी, और उसके अंदर की गोलियां भी निकाल दी थी, जिस दिन तुम्हारी शादी हुई थी, उस रात को तु कहां पे है, ये मैंने ही उन्हें बताया था, फुरी रात वो लोग मेरे घर पे ही थे, एक घंटे के बाद उन्होंने स्वाती से मेरी बात करवाई, अचानक सुबद चार बजे वो लोग निकल के हैं, तब मेरी अकल ठिकाने आई, फिर मैंने अरूल को बुला कर सारी लिए और कमिशनर को इन्फॉर्म किया, और रास्ते में तुझे फोन भी कर रहा था, लेकिन तेरा फोन बसता रहा, और हमारे पहुंचने तक, एए श्री, क्या कर रहा है तू, श्री, क्या है यह सब, मुझे माफ करना अन्बो, एक इंसान और पुलिस होने के नाते है, मैं हार किया यार, तुझे पता है, मेरी स्वाति मुझे कभी माफ नहीं करेगी, श्रूट में अन्बो, जाश्रूट में डाउन, कुछ भी गलत नहीं होगा, जाश्रूट में डाउन, वो सिर्फ तेरी स्वाति नहीं थी श्री, वो हमारी स्वाति थी, प्लीज, प्लीज, मुझे छोड़ दीजे, आप जो भोलोगे, मैं करोगे, तो मुझे नहीं चाहिए, लड़के लोग काफी दिनों से भूगे है, उनको चाहिए, दो तीन लोगी है, क्या जाएगी क्या, बोल, बोलना, पांडिया, क्या रहे बोस, पांडिया, अन्बू सेलवन जिन्दा है, पांडिचेरी के गवर्मेंट हॉस्पिटल में है, वहाँ वो बच गया, एसीपी अरूल, इस बेम साब का पती, कमिश्टर, और बहुत सारे पलिस वाले हैं, सब लोग वहीं जूटे हैं बाई, हलो, कमिश्टर, बिजय मेनन, मैं पांडिया बोल रहा हूँ, अन्बू सेलवन से बात करनी है, अबे, अन्बू, बात कर, अन्बू सेलवन से बात कर, घर, पांडिया, पांडिया, अन्बू, मया, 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 म मैंने सोचा था तुमर गया सब कुछ खतम हो गया तो अभी एक फैस्टा करते हैं मद्रास से ठीक तेड़ सब किलोमेटर दूर पार करके आंध्रा हाइवे का संभा सीरण नाम की जगा है तूहां पर आ और इसे ले करके जा और एक बात तेरे साथ जो तो पुलीस वाले रहते है ना उन कुत्तों को भी साथ लेकिया आना समझ गया ना तो अगर तुझ में हिम्मत है और यह लड़की तुझे चाहिए तो समरा सिंभा अभी सिर्फ तुम तीनों है क्या हुआ स्वादे तु जा सकती है तेरा पती तुझे ढूड़ते हुए आ रहा है उसके पास जा चल जा जा बिना किसी सुरक्षा के तुम कैसे जा सकते हो उसने सिर्फ तुम तीनों को बुलाया है इसका मतलब वो तुम तीनों को खत्म करना चाहता है हमें ये भी नहीं पता वो कित दोले यहां से चल्दी निकलना है पारी की तरह तैयार हो क्या समझे क्ता उला जाए्टाज का प्यों तो... रुक जाओ सा जा रहो देड़ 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 शिर्कान से जरा उस तरफ देखिए क्या है ये सब अन्बु क्या है ये सब इसे खोल कर देखते हैं नो अन्बु इसके अंदर क्या है मुझे अच्छी तरह से पता है श्रेई इसमें कुछ नहीं है मैं खोल कर देखने मला हूँ अरे वो कौन है अन्बु क्या चाहिए उसे क्यों हम उसके सामने जुक रहे हैं हम उसके खुछ कर नहीं सकते क्या अ क्या शर्म नहीं हा रहे हैं शल्म सक्षर शल्म सक्षर जर्ट जर्त मार्म। हुए हुए सर सर प्ली सर प्ली सर सभागी अपने आप तो सर प्लीस से सब प्र्णाओं आप प्लीस मेरी बात नहीं जुरह प्लीस क्यों रूहर है रोने से क्या होगा प्लीस साथ शाथ शातिका परतल कर वर कार विजा है शातिका साथ पर सारा शातिका पने लिस्टेपल समाण परतल का बर्माद के सहरा कोज दो कोज नि नियोगह और अपने मेरा सोग्ए खुर्थी आप बदो अपने यह Spit, श्री श्री शूरषी श्रेज श्रेज पिस्टिन क्यों कर दिया तुम्हें धुए धुए गर्दन काड़े किती दिर हो गई तुम्हें अजी में लग रहे हैं कद तक पड़ेगी यहां पे वार लक्षमी नाम की एक औरत है तो ने इसके बारे में कभी सुना उसका एक बहुत बड़ा घर है उसके घर में सिर्फ लड़किया ही लड़किया है तुझे वही लेके जाने वाला हो तेरी जैसी लड़कियों की वहाँ बहुत डिमांड है एक से एक शहर के बड़े ठरकी लोग वहाँ पे आते हैं दो हपता तुवहाँ रहे गई ना बास पैसा बसूल और जब तेरा अन्बू आएगा तो तेरी हालक देखके वह त्रड़ब त्रड़ब के मरेगा कसम से यह सब करना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है लेकिन क्या करूँ तेरा वो तेरा वो हीरो मरा नहीं ना वोसे मरना होगा बोस कहा जा रहे बूख लेगी इडली खा के आता हूँ ठीक है ठीक है ये सर अनबू यहीं पर है मैं इंफर्म कर देता हूँ ओके सर अनबू इसका नाम बोस है सेतु का पुराना आदमी है पांडिया इस वक कहा है इससे पता है ये भी जानता है कि माया इस वक कहा है आज रात वो लोग से कहीं और ले जाने वाले है हमें रात होने से पहले कुछ करना होगा ये हमारे लिए आखरी चांच है वरलक्षमीर तू अपनी जात मुझे मत दिखा तू जहां कहें कि वहां मैं नहीं आ सकता मैं जो जगह बता रहा हूँ तुझे उस जगह प्या और पैसा लेके आना इस रड़की को अपने साथ लेके निकल जाना समझी आदे घंटे में तुझे वहां आना है रहा हूँ आना इस वहां आना है च pessimism पंडिया पंडिया, पंडिया, पंडिया पंडिया पंडिया, यह म।ूरों रामों और चंत्रा को व्यिंदीए पंडिया हूं यहां से जल्दीवागना ओपंडिया, तब चले। किसे बात को भी मन ख़ोड़ा, voter राइ बाइ बाइ दिया माया माया राइ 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 अटे में हमाई भार करो दुका का टृष में का जलंडी बिसा नो! मया! अरोल! मया! अरोल! सवर्ण! मया! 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 मया कुछ ने होगा कुछ ने होगा झालाम मया कुछ नी होगा तर हुंचक तरह है जै। मया वरोड़ना好好 मुझ में भी हम्मत बाकी है तुम्हें दिखाई दे रहे ना मैं तुम्हें भी हॉस्पटे लिकर जा रहा हूँ आप इस तुम्हें बापस बताओ कि ना माया बताओ ना कुछ बोलो ना माया कि अवर रहे यह बताओ लगता अगंटा बोटारे में अवर्ण अवर्ण वर्ण जागा पान दो से कि अवरे ये जो हो पार ये वर्ण भू एिएמע के ब बताओ प्र धारी में अवर्णर झा का यह वर्ण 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 ये टालेकर कोंवर कि अ हुर्ण बताओो अबे पुलिस वाला इधरा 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 बे अबे इधरा आजा मेरे साथ लाड़ आना क्यों फट रही है ग्या एसी पी अन्नुस अलबाम एंकाउंटर स्पेशलिस्ट इधरा आ इधर देख अकेवा कड़ा उतरे सामने आजा अजा इधरा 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 इ झाय झाय। आञ रह बहुटे वे है rhyme कि अधिकी निया होगई मैं धुड़ी निया लृप लृप लोगई कलोगई कटा अधूना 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 हुड्डी अधूना हुड्डी. मार्ना मुझे झाल तुम्स तो प्ड़िन मेरे साथ ही उगो मारने के बाद जब अकिला रोगा तब बात करें बोला था अकिला आया हूं मैं बात कर मुझे बोलना देख देख बात करना बात कर मुझे बात कर देख सब मर चुके तरे आदमी किते लोगों को किते लोगों को मारा है तुने सिर्फ एक सेतू के लिए तुम वो इंक कीडा था उसे मिटाना था ये ये इस शेर के लिए अच्छा हिथा इसलिए मैंने उसे मारा था उसके लिए तु आया तुझा भी खतम कर दूँगा मैं, तेरे जैसे कोई आ राएगा, मैं उसको भी मारूँगा, सबको मारूँगा मैं अ कि अ कि अ उसकत भी मारूँगा मैं, तेरे जआ नवे कोई अखचा ह। पुलिस की जिन्दगी एक जंग का मैदान है लेकिन यहाँ पर निशाना सिर्फ किसी की जान लेने के लिए नहीं लगाया जाता है कुछ पुलिस वाले इमांदारी, हिम्मत और वर्दी की इज़त के लिए जीते हैं खाकी वर्दी में भी कुछ दब्बे होते हैं उसकी वज़े उसे पहनने वाला इंसान ही होता है कुछ पुलिस वाले अपनी इमांदारी को कभी नहीं भुला पाते हैं उनके अंदर आज भी मानवता जिन्दा है वो उसके लिए कोई भी कीमत अदा करते हैं उन्हीं पुलिस वालों के कारण हम सब चैन की नीज़ सो पाते है फॉरेंसिक डिपार्टमेंट को इंफार्म कर दो कि महाँ पर दस मिनिट में पहुंचा है मैं पंदरा मिनिट में पहुंच जाओंगा मैं सब देखिऊंगा सर कि अइसे रहना भी यह नहीं कह रही पर ऐसे रहेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा आज के बाद आपके लाइफ कलरफुल होने वाली है कि अब आप कि कि